नमस्ते दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपना उद्योग आधार का जो certificate है उसको आप कैसे update कर सकते हैं या उसको edit कर सकते हैं और उसमें changes कर सकते हैं तो बिना समय गवाए हम उद्योग आधार पे चलते हैं उद्धियोग अधार पे आने के बाद आपको सबसे पहले लॉगिन करना है तो आप अपना यहां अधार कार्ड नमबर डालिए और उसके बाद अपना नाम डालिए जैसा कि आपने रेजिस्टेशन में डाला था उसके बाद आप वैलिडेट एंड जेनरेट और पीटी पे क अप्लिकेशन ठीक है तो हम इस वन पे क्लिक करेंगे तो हमने जो रेजिस्टेशन किया था पहले वाला उसका डिकेल हमारे सामने देखी ओपन हो चुका है तो आप देख सकते हैं कि आपका यहां यू एम नंबर सो हो रहा है इसको हम लोग कॉपी मार लेते हैं क्योंकि पर अब आपको यहां पर जो क्याप्चा दीख रहा है इसको यहां टाइब कर दीजे और टाइप करने के बाद वैलीडेट एंड जेनरेट ओपीटी पे क्लिक कर दीजे उसके बाद आपके मोबाईल नंबर पर वांटेम पासवर्ट जाएगा जिसको देखके यहां पर टा उद्योगाधार इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो next page में आपको यहाँ पर edit करने का option मिल जाएगा जिसमें आप अपने name of enterprise का नाम जो है वो change कर सकते हैं आप यहाँ पर अपना address चेंज कर सकते हैं उसके बाद आप अपना यहाँ NIC code भी change कर सकते हैं bank account number भी change कर सकते हैं तो यहाँ पर तमाम तरह की चीज़े हैं जो आप यहाँ पर change कर सकते हैं और change करने के बाद आप simple सबसे नीचे update पर क्लिक करेंगे तो आपका उद्योगाधार जो है वो update हो जाएगा उमीद करता हूँ दोस्तों कि आपको मैंने सही सही जनकारी दी और आपको समझ में आ ग झाँ में आपको समय कर अपको समय आपको समय वहाँ नीचे एड़ सावब चाने लूप को समय जो है अगलेख कर यहाँ आपको समय जो है